तो हेलो दोस्तों, आज की video में जो है मैं एक बहुत ही स्पेशल फ़ोन के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ, Xiaomi के 13 Pro 5G के बारे में, जो कि बहुत ही एक तगड़ा फ़ोन है। यहाँ पे इसमें जो है हर चीज़ बहुत ही बढ़िया मिलती है, चाहे वो गेमिंग के लिए हो चाहे कैमरा के लिए है। तो यहाँ पे one by one camera, display, battery, processor, price और भी चीज़ों के बारे में जानेंगे कि कितना क्या मिलता है और कैसा रहेगा। मैंने जो है यूट्यूब पे इससे रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस देखे हैं, तो उस हिसाब से मैं आपको यहाँ पे बताऊँगा। तो बात करें कैमरा की, तो यहाँ पे कैमरा मैं कहूँगा DSLR की जैसी फ़ोटोज़ निकाल के देता है। वीडियोज़ देखी मैंने यूट्यूब पे, मेरा दिमाग हिल गया भाई साहब। यहाँ पे जो है ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलता है लाइका का। 50 मेगापिक्सल का जो है मेन कैमरा दिया जाता है, 50 मेगापिक्सल का जो है टेलीफोटो कैमरा, 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा दिया जाता है। HDR video recording हो जाती है, वो भी डॉल्बी विजन के साथ फोर के सिक्सटी एफ पी एस पे। एट के वीडियो रिकॉर्डिंग हो जाती है ट्वेंटी फोर एफ पी एस पे। बाकी यहाँ पे मैं बताऊँ आपको, यहाँ पे जो है आपको नाइट वीडियो रिकॉर्डिंग भी जो है काफ़ी बढ़िया जो है अल्ट्रा नाइट वीडियो रिकॉर्डिंग आपकी फोर के तक हो जाती है और ट्वेंटी फोर एफ पी एस पे। थर्टी टू मेगापिक्सल का display in display selfie camera है। सेल्फी कैमरा अच्छा काम करता है, बट जो पीछे वाला कैमरा है वो तो मैं कहूँगा बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, बहुत ही तगड़ा काम किया गया है। यहाँ पे जो है वीडियोस वगैरह काफ़ी स्टेबल आती है। ओ I S का आपको यहाँ पे मिलता है सपोर्ट, तो काफ़ी ज़्यादा जो है बहुत ही बढ़िया जो है आपको फ़ोटो निकाल के देता है। तो कैमरा में जो है Xiaomi ने एकदम दिल खुश कर दिया, जिस हिसाब से यूट्यूब पे मैंने वीडियोस देखी इसकी, मतलब कि कैमरे की भर भर के तारीफ़ की गई है, तो तारीफ़ के ल-, काबिल है तभी इसकी तारीफ़ की जा रही है। तो कैमरा जो है काफ़ी तगड़ा यहाँ पे दिया जाता है। बात करें डिस्प्ले की, तो यहाँ पे जो है 6.73 इंच की बड़ी 10 बिट ई सिक्स एमोलेड डिस्प्ले दी जाती है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस का प्रोटेक्शन दिया जाता है, पीछे भी विक्टस है, ये भी याद रखिएगा, काफ़ी अच्छी बात है। डॉल्बी विजन का आपको सपोर्ट मिलता है डिस्प्ले पे और डॉल्बी एटमॉस का साउंड आपको यहाँ पे मिलता है। ब्राइटनेस जो है 1900 निट्स है पीक ब्राइटनेस जो है, और ड्यूल स्टीरियो आपको, स्टीरियो स्पीकर आपको मिलते हैं। तो यहाँ पे जो है डिस्प्ले की क्वालिटी है और, अ, स्पीकर्स हैं, तो आपको कंटेंट देखने में भी कोई भी दिक्कत नहीं होगी। काफ़ी बढ़िया जो है यहाँ पे डिस्प्ले में काम किया गया है, काफ़ी अच्छी डिस्प्ले दी जाती है, मतलब कंटेंट को एकदम बढ़िया से एंजॉय कर पाएंगे। और 900 निट्स की जो है पीक ब्राइटनेस है, तो डिस्प्ले भी जो है काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है। तो ये चीज़ है। बाकी भाई साहब मतलब कमाल का काम किया गया है डिस्प्ले में भी। बात करें प्रोसेसर की, तो काफ़ी तगड़ा प्रोसेसर है, स्नैपड्रैगन एट जेन टू है, काफ़ी बढ़िया से गेमिंग हो जाती है एकदम स्मूथ। और यहाँ पे जो है आपको वेपर चैम्बर कूलिंग टेक्नोलॉजी दी गई है। Thirty four zero zero M M square का जो है वेपर चैम्बर दिया गया है, जाकि मतलब ताकि जो है फ़ोन आपका गर्म ना हो। काफ़ी जो है बढ़िया आपको यहाँ पे प्रोसेसर दिया जाता है। गेमिंग के लिए भी बहुत ही तगड़ा है फ़ोन, तो गेमिंग भी बहुत ही अच्छे से होगी।
बात करें बैटरी की तो यहाँ पे 4820 mAh की बैटरी आपको देखने को मिलती है। 50 वाट की वायरलेस चार्जिंग, मतलब क्या ही कमाल वायरलेस चार्जिंग दी गई है इतनी ज़्यादा। 10 वाट की रिवर्स वायरलेस चार्जिंग, ताकि आप दूसरा भी फ़ोन चार्ज कर सकते हैं वायरलेसली, वो भी 10 वाट तक। इनबॉक्स मतलब चार्जर आपको 120 वाट का जो दिया जाता है डब्बे में, टाइप सी केबल आपको देखने को मिलता है। 120 वाट का जो है Xiaomi का हाइपर चार्जिंग यहाँ पे आपको दिया जाता है। यहाँ पे फ़ोन को जो है वो सिर्फ 19-20 मिनट में जो है चार्ज कर देता है फुल। तो ये एक चीज़ है। और नॉर्मली भी अभी आप चार्ज करेंगे तो 20-25 मिनट में काफ़ी बढ़िया से जो है फुल परसेंट कर देगा, 100%। तो बैटरी जो है काफ़ी तगड़ा बैकअप मिलेगा और उसी के साथ साथ चार्जिंग तो कमाल की है ही। तो दोस्तों यहाँ पे दो कलर ऑप्शन आपको मिलता है, ब्लैक और वाइट, दोनों ही जो है काफ़ी तगड़े लगते हैं। कर्व डिस्प्ले के साथ जो डिज़ाइन एंड लुक आता है काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। ड्यूल सिम आपको यहाँ पे आपको ड्यूल सिम का सपोर्ट मिलता है। 5G के साथ साथ ये 4G, 3G, 2G को भी सपोर्ट करता है। MIUI 14 पे बेस्ड है। एंड्रॉयड 13 आपको इसमें देखने को मिलेगा। फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर मिलेगा। थिकनेस जो है 8.38 mm की है। वेट जो है 229 ग्राम का है। और यहाँ पे जो है वेट मैं कहूँगा सही है, क्योंकि यहाँ पे जो है विक्टस दिया जाता है आगे और पीछे दोनों तरफ। और एनएफसी का सपोर्ट है, आईआर ब्लास्टर आपको मिलता है। तो ओवरऑल जो फ़ोन है काफ़ी तगड़ा मुझे लगा। और इसमें जो है प्रोसेसर जो है काफ़ी सही प्रोसेसर, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस आपको इसमें मिलती है। कैमरा भी बहुत तगड़ा है। इसके अलावा डिस्प्ले, बैटरी भी जो है बहुत ही बढ़िया काम किया गया है। Seventy nine thousand nine hundred ninety nine rupees जो है आपको मिल जाएगा ये, चाहे आप अमेज़ोन से ख़रीद लीजिए चाहे इनकी वेबसाइट से ख़रीद लीजिए। तो ये चीज़ है काफ़ी बढ़िया जो है फ़ोन है। आपको अगर एक तगड़ा फ़ोन चाहिए जिसमें सब कुछ बढ़िया मिले तो ये फ़ोन जो है बेस्ट फ़ोन मैं कहूँगा।